तो फिर पूछना ही क्या, रिवर्स चार्ज में इस रेसिपिएंट को ही टैक्स पे करके चलना है अट्ठारह परसेंट से दो लाख के ऊपर। अब जो अगली एंट्री आपके सामने आ रही है तंबाकू लीव्स की, Tobacco Leaves, यहां लफड़ा है, यहां झगड़ा है और इसलिए समझना पड़ेगा पूरे के पूरे प्रोसेस को। जी हां, जन्म से लेकर जन्म से लेकर प्रोडक्ट बनने तक, जो प्रोडक्ट मार्केट में बिकेगा, सेकेंडरी मार्केट में बिकेगा, वो पूरी लाइफ चेन हमें यहां पर एनालाइज करनी पड़ेगी, तभी जाकर हम रेट डिसाइड कर पाएंगे। यहां पर लड़ाई इस बात की नहीं है कि Tobacco Leaves पे रिवर्स चार्ज में कब लगेगा और फॉरवर्ड चार्ज में कब लगेगा, यहां पर लड़ाई है रेट को लेकर, क्योंकि रेट नोटिफिकेशन एक बटा दो हज़ार सत्रह के अंदर दो अलग अलग शेड्यूल बना दिए हैं। एक जगह पर आपने Tobacco Leaves को पांच परसेंट की कैटेगरी में डाल दिया है Tobacco Leaves बोलकर, और दूसरी जगह आपने एचएसएन के अंदर उसको Unmanufactured तंबाकू भी बोल रखा है। तो भैया कब Unmanufactured तंबाकू मानना है और कब Tobacco Leaves मानना है? Unmanufactured तंबाकू है तो अट्ठाईस परसेंट का GST लग जाएगा, और अगर Tobacco Leaves है तो पांच परसेंट का GST लगेगा। अगर मैं सिर्फ चार बटा दो हजार सत्रह की बात करूं तो Tobacco Leaves के रिस्पेक्ट में है ही क्या भाई, आपका जो सप्लायर है वो एग्रीकल्चरिस्ट होना चाहिए और जो आपका रेसिपिएंट है वो हमेशा की तरह एक रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए। कोई दिक्कत की बात है नहीं सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आ जाइए साहब फिर से प्रेजेंटेशन पर और देखते हैं कि भैया ये शुरुआत होती कहां से है। शुरुआत क्या होगी साहब? कल्टीवेशन होगा। हर क्रॉप की शुरुआत, चाहे फिर वो आपके पास में कैश्यू नट्स था, फिर वो भले ही आपके पास में तेंदू लीव्स थी, और भले ही वो अब आपके पास में Tobacco Leaves होने वाली है। शुरुआत कहां से होती है फटाफट से बताएंगे सर। किसी भी चीज की जो शुरुआत होती है वो शुरुआत होती है आपके पास में कल्टीवेशन से लेकर। तो साहब उगा दिया, अब उगने के बाद क्या करेंगे साहब? तो जब पत्ता आपको दिखाई देता है, वो पत्ता किस पे लगता है? वो पत्ता एक स्टेम के ऊपर लगता है। इस तरीके की एक स्टेम होती है और उस स्टेम में से वो पत्ता इस तरीके से निकलता है बाहर। इसी तरीके से यहां पर भी पत्ता निकलता है और ये पत्ते जो हैं वो स्टेम के ऊपर लग जाते हैं। हरे पत्ते हैं, बड़े पत्ते हैं, किसान को पता होता है कि अब वक्त आ चुका है हार्वेस्टिंग का। तो कल्टीवेशन कंप्लीट हो गया, सेकंड स्टेप पर मैं करके चलूंगा हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग दो तरीके से हो सकती है। हार्वेस्टिंग आप मैनुअल भी कर सकते हो, ऑटोमेटिक भी कर सकते हो। जब आप ऑटोमेटिक करते हो तो आपके पास में एक व्हीकल होता है, ट्रैक्टर जैसा होता है, ट्रैक्टर के पीछे एक मशीन लगती है, उस मशीन को एक पर्टिकुलर पाथ के ऊपर जब आप चला देते हो खेत के अंदर, तो वो दोनों तरफ उगे हुए उन स्टेम्स को cut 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 क्या कर देता है कि जो पत्तियां हैं सिर्फ वो कटती है, स्टेम खड़ी की खड़ी रह जाती है। यही तो खेल है। वो उगाते ही इस तरीके से हैं कि स्टेम साइड में निकलती है, बीच में से ट्रक चला देते हैं, ट्रक के पीछे मशीन लगी हुई होती है, तो वो मशीन ऑटोमेटिकली कट भी करती जाती है और कलेक्ट भी करती जाती है। अगर आप यूट्यूब पे थोड़ी सी रिसर्च करेंगे, ये आपके रिसर्च का मुद्दा है, हर चीज यहां नहीं दिखाई जा सकती, इसलिए तो आपको सैटरडे संडे को लेक्चर्स मिलते हैं ताकि आप चार दिन के अंदर और डिटेल रिसर्च करके अपना एक रिसर्च पेपर लिख सको, एक वर्किंग पेपर, एक स्टडी पेपर, एक आर्टिकल ही लिख सको जो आपने सीखा उसके ऊपर, अपने खुद के नोट्स डेवलप कर सको, अपना खुद का लर्निंग मटेरियल, GST मटेरियल आप वहां पर बना सकते हो इन लेक्चर्स को देखने के बाद।
तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि ऑटोमेटिक करोगे तो कटिंग अलग से हो जाएगी, स्टेम स्टेम रह जाएगा। देखो स्टेम जो है ना ऐसे, ये स्टेम रह जाएगा और साइड से जो पत्तियां हैं सिर्फ वो पत्तियां अलग से कट भी हो जाएगी और कलेक्ट भी हो जाएगी ऑटोमेटिक के अंदर। अच्छा मैनुअल में क्या होगा, अब मैनुअल में पत्तियां तोड़ने तो बैठेंगे नहीं, वो तो फटाफट से क्या करेंगे साहब, गेती लेंगे और गेती लेके खट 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 स्टेम कट कर देंगे, स्टेम ही वो काटते चले जाएंगे। तो मैनुअल में क्या हो रहा है, स्टेम कट रहा है, ऑटोमेटिक में क्या हो रहा है, लीव्स कट रही है। तो जब मैंने लीव्स ही काट दी तो स्टेम तो वहीं रह गया, झंझट खत्म। लेकिन जब मैंने स्टेम काट दिया तो स्टेम काटने में बीच में एक प्रोसेस और हो जाता है जिसको बोलते हैं स्ट्रिपिंग। क्या बोलते हैं, ये होता है स्ट्रिपिंग का प्रोसेस। स्ट्रिपिंग के अंदर क्या होता है, स्ट्रिपिंग, स्ट्रिप करना। स्ट्रिपिंग के अंदर एक छोटा सा हैंडल होता है एक तरीके का, उस हैंडल के ऊपर जैसे आप कपड़े टांगते हो अपने, हाँ सर हैंडल होता है अलमेरा के अंदर, उसमें हम हमारे कपड़े टांगते हैं। तो एक पाइप होता है, उस पाइप के अंदर हम क्या करते हैं, अपना जो एक हैंडल होता है, एक हैंडल इस तरीके का होता है, देखो इस तरीके का होता है ना, जिससे आप अपने कपड़े टांगते हो, अपने शर्ट्स टांगते हो, अपनी जीन्स टांगते हो, इसके ऊपर ऐसे हुक होता है, तो उस हुक को आप टांग देते हो और इसके अंदर आप अपना कपड़ा इस तरीके से टांग देते हो। बिल्कुल इसी तरीके से क्या करते हैं कि ये जो आपके स्टेम्स है ना, इन स्टेम्स को टांग दिया जाता है और वो गोल होता है इस तरीके से। अब स्टेम टंग गया और उसके ऊपर क्लिप लगा देते हैं ताकि वो गिरे नहीं स्टेम। अब स्टेम मैंने टांग दिया है, ऊपर से क्लिप लगा दिया है, अब करना क्या है, अब सिर्फ मुझे लीव्स को पकड़ के तोड़ना है। तो वो उनकी स्पीड बहुत अच्छी होती है, तो वो cut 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 दो मिनट के अंदर स्टेम पे से पत्ते हटा देते हैं। ये कब, जब आपने मैनुअल हार्वेस्टिंग करी थी। तो स्ट्रिपिंग के प्रोसेस में होता क्या है, स्ट्रिपिंग के प्रोसेस के अंदर Tobacco Leaves को उसके स्टेम से अलग किया जाता है। मैं यहां पर मेन स्टेम की बात कर रहा हूं, ना कि लीव के अंदर जो स्टेम होता है उसकी, लीव स्टेम की बात नहीं कर रहा। सर क्या मतलब? मतलब ये कि इधर देखो, अगर मैं आपको डायग्राम बना के समझाने की कोशिश करूं तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। ये होता है आपके पास में मेन स्टेम और इस मेन स्टेम के ऊपर इस तरह से लीव्स होती है, ठीक है, मैं इसकी बात कर रहा हूं। एक होता है लीव। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये लीव है तो आपने देखा होगा इस लीव के बीचों बीच भी एक छोटी सी पतली सी स्टेम होती है। मैं अभी इस स्टेम की बात नहीं कर रहा, मैं अभी इस स्टेम की बात कर रहा हूं जो टेक्निकली ग्रो करती है एग्रीकल्चरल लैंड के ऊपर। तो इस पे से इन पत्तियों को तोड़ लिया जाता है। ऑटोमेटिक में क्या होता है, पत्तियों को ही हटाया जाता है, स्टेम वहीं खड़ा रह जाता है। लेकिन मैनुअल में इस स्टेम को कट करना पड़ता है, तो बीच में स्ट्रिपिंग करके जो लीव्स है इनको अलग करना पड़ता है। मेरा पहला सवाल, चाहे ऑटोमेटिक करो चाहे स्ट्रिपिंग करो, क्या बोला मैंने, चाहे ऑटोमेटिक करो चाहे आप स्ट्रिपिंग करो, दोनों ही प्रोसेसेस के अंदर Tobacco Leaves तो Tobacco Leaves ही रहेगी ना। क्या Tobacco Leaves का अपना खुद का as a leave, as a leave उसका स्टेटस चेंज हुआ? बोलो हाँ कि ना? नहीं हुआ सर, वो Tobacco लीव ही रहने वाली है। और देखो यहां पर जो आपको दिखाई दे रहा है, अगर मैं आपको जूम करके दिखाने की कोशिश यहां पर करता हूं तो ये रहा आपके पास में स्टेज नंबर वन, और स्टेज नंबर वन पे देखो आपको दिखाई दे रहा है ग्रीन लीफ। हाँ सर, ग्रीन लीफ यहां पर दिखाई दे रहा है। अब ये ग्रीन लीफ की मैंने स्ट्रिपिंग कर दी। अब स्ट्रिपिंग करने के बाद दूसरा प्रोसेस कुछ कुछ लोग करते हैं, कुछ कुछ लोग नहीं भी करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है वहां पर। उसमें क्या होता है सर, तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर होती है आपके पास में बटिंग। क्या होती है उसके अंदर आपके पास में होती है बटिंग। बटिंग में क्या होता है सर, बटिंग के अंदर देखो ये है फॉर एग्जाम्पल पत्ता, ठीक है, हाँ ये है पत्ता। अब इस पत्ते के पीछे एक छोटा सा डंठल होता है ऐसा, अगर आपने पान के पत्ता देखो पीछे एक छोटा सा डंठल होता है। अगर आपने पत्ता देखा हो पीपल का, पीपल का पत्ता भी देखोगे तो उसमें पीछे छोटा सा एक डंठल होता है, उसको नाकला भी बोलते हैं। उसको कट कर दिया जाता है ताकि वो दूसरी पत्तियों को खराब ना कर दे मिक्स होकर। तो उसको जब कट करके अलग कर देते हो, इसे कहते हैं हम कटिंग। ये जो कटिंग होती है ना, इस कटिंग को आप बोलते हो technically budding. So this is what you called as budding. ये होता है बटिंग का प्रोसेस। तो मुझे बताओ कि क्या बटिंग के प्रोसेस से Tobacco Leaves की एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक चेंज हो गई क्या? The answer is no. Tobacco leaves आज भी और अभी भी इस स्टेज तक Tobacco Leaves ही है। तो जो Tobacco Leaf ग्रीन लीफ, वो आज भी ग्रीन लीफ है। The answer is yes. वो कल भी ग्रीन लीफ रहेगी नहीं, कल वो ग्रीन लीफ नहीं रहेगी। क्यों, मैं बताता हूं आपको। पहली चीज तो ये समझिए कि ग्रीन लीफ मार्केटेबल नहीं होती। ग्रीन लीफ को ले जाकर अगर आप एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी के थ्रू ऑक्शन करवाओगे कोई नहीं खरीदेगा। ग्रीन लीफ के अंदर कोई इंटरेस्टेड नहीं होता क्योंकि ग्रीन लीफ कंज्यूमेबल नहीं होती। ग्रीन Tobacco की पत्ती, ग्रीन Tobacco Leaf आप कंज्यूम नहीं कर सकते डायरेक्ट, उसको सुखाना पड़ता है। और सुखाने को हम बोलते हैं, यह आप तीसरी स्टेज समझ सकते हो, क्योरिंग। अब क्योरिंग अलग अलग तरीके की होती है। क्योरिंग भी आप एयर क्योरिंग कर सकते हो, आप यहां पर फ्लू क्यूरिंग कर सकते हो, आप यहां पर सन क्यूरिंग कर सकते हो, यानी धूप में सुखा सकते हो, हवा से सुखा सकते हो, फ्लू से सुखा सकते हो। और तीनों के अंदर ध्यान रखना, फर्क सिर्फ इतना सा है कि उन Tobacco Leaves को किस तरह से एस्टेब्लिश किया जाएगा, रखा जाएगा। जिस तरह से आप उसे रखोगे उसी तरीके से डिफरेंस आ जाएगा इन तीन तरीके के मेथड्स के अंदर। क्योरिंग के मेथड्स, ये क्योरिंग के मेथड्स हैं। और जो स्टेप है वो है, जैसे मैंने बताया, स्ट्रिपिंग पहला था, बटिंग दूसरा था, और तीसरे पे हम क्योरिंग कर रहे हैं। तो वो क्योरिंग इस तरीके से होती है। देखो यहाँ पर आपको बता भी रखा है, आपके पास में एयर क्यूरिंग है, आपके पास में उसके बाद में ये देखिए साहब सन क्यूरिंग है, सन क्यूरिंग के बाद में आपके पास में ये क्या है, फ्लू क्यूरिंग है, ये आपके पास में यहाँ पर फ्लू क्यूरिंग है। ये तीन तीन तरीके के अलग अलग क्योरिंग है। क्योरिंग क्यों करते हैं? क्योंकि मैंने आपको बताया ग्रीन लीफ मार्केटेबल नहीं होती तो सुखाना पड़ता है। तो सुखाने की जिम्मेदारी किसकी, उगाने की जिम्मेदारी किसकी, फार्मर की। सुखाने की जिम्मेदारी भी किसकी, फार्मर की, क्योंकि जब तक वो सुखाकर नहीं बेचेगा कोई खरीदेगा नहीं। तो टेक्निकली जो फसल है जो मार्केट में बेची जाती है वो टेक्निकली क्योर्ड Tobacco Leaves होती है। ग्रीन Tobacco Leaves कभी मार्केट में बेची ही नहीं जाती है। तो किसान का काम कहां तक है, एग्रीकल्चरिस्ट का काम प्राइमरली अगर मैं कहूं तो कहां तक है, क्योर्ड Tobacco Leaf तक, दैट्स इट। उसका काम है सुखाना और सुखा के बेचना।
अब इसके अंदर एक स्टेप बीच में और भी आ सकता है, और वो स्टेप आ सकता है आपके पास में किसका, ग्रेडिंग का। फोर्थ नंबर पे क्योरिंग करने के बाद, क्योरिंग कंप्लीट होने के बाद आप करते हो ग्रेडिंग। ये भी जरूरी नहीं है हो ना हो, लेकिन आपको जनरली देखने मिलेगा ग्रेडिंग होती है। ग्रेडिंग में कुछ भी नहीं होता है। ग्रेडिंग में होता है कि एक साबुत पूरी की पूरी Tobacco Leaves जो एकदम बढ़िया शाइन कर रही है, सूख चुकी है, लेकिन सूखने पर भी वो एकदम ब्राउनिश शाइन कर रही है, कोई दाग नहीं है, कोई धब्बा नहीं है, कोई छेद नहीं है, वो होता है ग्रेड ए, एकदम perfect tobacco leaf grade A की, उसको ग्रेड ए का दर्जा दिया जाता है। जैसे स्कूल में बच्चा होता है ना जो सबसे अच्छे नंबर लेकर आता है, बिल्कुल उसी तरीके से। उसके बाद में सेकंड नंबर पे क्या होने वाला है सर? सेकंड नंबर पे भाई थोड़ी सी जिसमें छेद वगैरह है, थोड़ा उसका साइज छोटा है, थोड़ा रंग उसका ज्यादा ड्राई हो गया है, वो आपके पास में ग्रेड कर दी जाएगी एज अ बी ग्रेड। और उसके बाद में जो पूरी काली पड़ चुकी है, साइज में छोटी है, बहुत सारे छेद हैं, उसको हम ग्रेड सी में डाल देंगे। ये हमने Tobacco Leaves की ग्रेडिंग कर दी है। और इसके बाद में इसके बेल्स बन जाते हैं, जिसको आप बोलते हो बंडल। बेल्स बना दिए जाते हैं, इसकी ग्रेडिंग करके इसको जमा दिया जाता है। जमाने के बाद मशीन होती है, उसमें फिट कर दिया जाता है। मशीन में पीछे से धागे निकले हुए होते हैं, ऊपर से दबाया जाता है, उन धागों को बांध दिया जाता है और उसके बाद में इसे रैप रैप कर दिया जाता है और रैप करके फिर इसके बेल्स बना दिए जाते हैं। और वो भी आपको मैं इस डायग्राम में जरूर दिखाऊंगा। देखिए साहब, अगर हमारे पास में हम आपको दिखा सकते हो तो बेल्स, ये रहा बंडल्ड फॉर ट्रेडिंग। तो इस तरह से इनके बेल्स बना दिए जाते हैं, बंडल बना दिए जाते हैं। तो ये क्योर्ड Tobacco Leaf आपको दिखाई दे रही है सूखने के बाद। सूखने के बाद देखो यहाँ पर ऑप्शनल प्रोसेस ग्रेडिंग का भी है, जिसमें अलग अलग इनको ग्रेड कर दिया जाता है। बटिंग भी मैंने वहां पर पीछे पीछे लास्ट ही लास्ट में मैंने आपको बटिंग भी दिखाई है कि किस तरह से पीछे के डंठल को तोड़ काट दिया जाता है तो वो बटिंग हो जाती है। अब बंडल्ड हो गया साहब, हाँ सर बंडलिंग हो गई, सब कुछ हो गया, बढ़िया हो गया, मजा आ गया साहब। लेकिन मुझे फिर से वही सवाल पूछना है आप सभी से, क्या अभी भी वो Tobacco Leaves है या Tobacco Leaves नहीं है? बंडलिंग करने से, ग्रेडिंग करने से, बटिंग करने से, स्ट्रिपिंग करने से क्या उसका एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक खत्म हो गया? क्या वो अब पत्ती पत्ती नहीं रही, Tobacco Leaves Tobacco Leaves नहीं रही? सर अब आज भी Tobacco Leaves है, बिल्कुल है, वेरी वेरी गुड। अब क्या करना है सर? अब देखो, अगर आपको ये पूरा यहां तक समझ में आ गया तो अब आगे चलना है आपको। अभी काम खत्म कहां हुआ है साहब, अब होता है एक रीड्राइड। अब देखो रीड्राइड तो वो है ना कि भैया जो नहीं सूख पाया, अगर उसे दोबारा सुखाना पड़े तो आप उसको बोल देते हो रीड्राइंग। कि अगर आपको लगता है कुछ Tobacco Leaves ऐसी हैं जिन्हें फिर से ड्राई करना जरूरी है, जिसका कुछ पोर्शन अभी भी ग्रीन रह गया है, तो आप एक स्टेप और कर देते हो बीच में रीड्राइड। तो रीड्राइड Tobacco Leaves वो Tobacco Leaves है जिसे एक बार फिर से ड्राइंग के प्रोसेस में डाला गया, दैट्स इट। अब उसके बाद में क्या होने वाला है, अब होने वाला है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, और यही मैंने अपने नोट्स में भी आपको बहुत अच्छे से समझा कर दिया है। ये देखिए आप, बाकायदा डायग्राम बनाकर मैंने बाइफर्केट करके आपको समझाया। नीचे एनालिसिस के अंदर अगर आप मेरे साथ में आएंगे तो यहां पर आपको देखने मिलेगा Tobacco Leaves, और Tobacco Leaves के अंदर मैंने क्या लिखा है, Unmanufactured Tobacco. Unmanufactured Tobacco क्या है, ध्यान से समझना। बिफोर थ्रेशिंग, थ्रेशिंग, जी हाँ, ये जो शब्द आया है, ये जो स्टेज आई है, यही स्टेज है वो स्टेज जहां पर Tobacco Leaves अब Tobacco Leaves नहीं रहेंगी। हम कहां पर थे सर? थर्ड नंबर पर हमने क्योरिंग करी थी, फोर्थ नंबर पर अगर जरूरत पड़ती है तो हम रीड्राइंग करेंगे, लेकिन फिफ्थ नंबर पर होने वाली है आपके पास में क्या, फिफ्थ नंबर पर आपके पास में अब होने वाली है थ्रेशिंग। थ्रेशिंग में पत्ती पत्ती नहीं रहती। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था, इस पत्ती के बीच में जो ये स्टेम होती है, इस स्टेम को ही निकाल लिया जाता है सूखने के बाद। वो कला है, वो एक आर्ट है। आर्ट क्या है? एक आर्ट। ये देखो साहब, ये पत्ती है और इस पत्ती को ही बीच में से अलग कर दिया जाता है और इसको बोलते हैं कि भैया ये जो पोर्शन होता है ना, ये पोर्शन जो काम का पोर्शन है, जो एडिक्शन देगा, जो नशा देगा, इस पोर्शन को बोलते हैं लेमिना। क्या बोलते हैं? L A M I N A, lamina. और बीच वाला जो पोर्शन अलग कर दिया जाएगा आर्ट के थ्रू, कला के थ्रू, उनके हाथ में कला होती है, कैसे निकालना है बिना पत्ती तोड़े, बिना लेमिना को ब्रेक करे, नुकसान पहुंचाए, डिस्ट्रॉय करे, एक भी छेद बिना हुए, बहुत ही तरकीब के साथ। ये तभी पॉसिबल है जब आप एक पर्टिकुलर मॉइस्चर लेवल पर उस Tobacco Leaves को ले आए हो, तभी आप अलग कर पाओगे, वरना आप अलग नहीं कर पाओगे। और वो लेवल आने के लिए क्योरिंग करनी जरूरी है। तो जब क्योरिंग उस लेवल पर हो जाती है और एक परसेंटेज मॉइस्चर आप मेंटेन कर पाते हो, एक परसेंटेज मॉइस्चर आप मेंटेन कर पाते हो, तब जाकर आप इसे अलग कर पाते हो। That is what we called threshing. Lamina अलग हो जाता है और स्टेम वहां पर अलग हो जाता है। ये वो वाला स्टेम नहीं है जो ऊपर मैंने बताया था, ये वो वाला स्टेम है जो मैंने बीच में से निकाल दिया। और देखो साहब, आपको डायग्राम देखोगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस तरह से वो स्टेम अलग हो जाता है और लेमिना अलग हो जाता है थ्रेशिंग के बाद। ये देखिए साहब, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये देखो, ये है थ्रेशिंग, ऊपर देखो पत्तियां अलग हो गई, हाँ सर पत्तियां अलग हो गई। और उसके बाद देखो ये इसकी बात कर रहा हूं मैं, ये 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 इसकी, ये क्या है, ये जो आपको पूरा का पूरा दिखाई दे रहा है ना, ये है वो बीच में से जो डंडियां अलग कर ली है वो, और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये है वो लेमिना और लीफ पोर्शन जो दोनों साइड का मैंने आपको बताया था। ये देखिए साहब, ये जो मैंने आपको आइडेंटिफाई करवाया था ना, ये लेमिना है दोनों तरफ, और ये बीच की जो आपको दिखाई दे रही है पत्ती, ये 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 है आपके पास में, वो उसे इरेज कर देगा, कोई बात नहीं। ये है आपके पास में स्टेम, बीच वाला स्टेम। यहां पर क्या हुआ, थ्रेशिंग पर क्या हुआ, ये अब अगला सवाल आपका बन जाता है कि सर थ्रेशिंग पे क्या हुआ। थ्रेशिंग पर Tobacco Leaves, Tobacco Leaves नहीं रही, दैट्स इट। अब Tobacco Leaves नहीं रही, अब ये क्या बन जाएगा, Unmanufactured Tobacco, दैट्स इट। 28%, जी हाँ सर, बात खत्म। ये है बात यहां पर कि कब तक Tobacco Leaf थी और कब वो आपके पास में थ्रेशिंग के बाद में Unmanufactured Tobacco बन गया। आपको बात समझ में आ गई होगी। अब आपका जो अगला सवाल होगा बस वो ये होगा कि सर उसके बाद में क्या होता है। भैया जो थ्रेश्ड लीफ है उसे एक्सपोर्ट कर दिया जाता है और उसका अलग अलग आइटम बनाए जाते हैं। अब अलग अलग आइटम के अंदर जैसे मैंने बताया राग बोलते हैं इसको, कट राग केमिकली ब्लेंडेड है, केमिकल मिला दोगे तो बन जाएगा। आपके सिगरेट के अंदर जो मसाला है वो बन जाएगा, पाइप के लिए मसाला तैयार हो जाएगा उन पत्तियों से जो आपने अलग कर दी थ्रेशिंग के बाद में, तो उसको आप पाइप में डाल के हुक्का के रूप में पी सकते हो, आप उसको सिगरेट के रूप में पी सकते हो। उसके बाद में फेर्मेंटेड लीव्स जो अलग अलग हो गई ये पत्तियां, उनको फ्रेगमेंट कर दिया जाता है तो वो फ्रेगमेंटेड लीव्स आपके पास में बन जाती है। आपके पास में चिरोट्स बन जाती हैं, सिगार्स बन जाती है। उसी के आप जब बीड़ी के अंदर भर देते हो तो वो बीड़ी बन जाती है।
और च्यू, Tobacco च्यू, कुछ लोग तंबाकू चबाते हैं तो वो चबाने के लिए तंबाकू च्यूइंग Tobacco भी उसी से बन जाता है, गुटखा बन जाता है, खैनी बन जाती है और स्नफ बन जाता है। तो गुटखा, खैनी, स्नफ ये सब आपका यहां पर बन जाता है। लेकिन ये सब कुछ किस कैटेगरी में आएगा? 28% की कैटेगरी में आएगा। थ्रेशिंग के बाद ये जो भी आप सब कुछ देख रहे हो ये सब का सब आपके पास में 28% की कैटेगरी में फॉल करेगा। I hope आपको ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आ जाइए केस स्टडीज के ऊपर फटाफट से, क्योंकि पूरा प्रोसेस अब आप अच्छे से समझ चुके हैं। रेसिपिएंट है Tobacco Leaves private limited, registered है, सप्लायर है मिस्टर पटेल, फार्मर एग्जेम्प्ट है। इस बार देखेंगे क्या होता है। क्योर्ड Tobacco Leaves, अरे क्योरिंग तो करनी ही थी, क्यों परेशान कर रहे हो, 5% ही लगेगा। हाँ सर 5% ही लगेगा। चेक करें एक बार, चेक करते हैं सर, क्या अभी भी वो Tobacco Leaves के स्टेटस में है? पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, हाँ। क्या वो एग्रीकल्चरिस्ट है? हाँ सर। दूसरी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, हाँ। तीसरी कंडीशन, क्या सामने वाला रजिस्टर्ड पर्सन है? हाँ। तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है। क्या यहाँ पर मैं रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगा दूंगा? The answer is yes, यहाँ पर मैं रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगा दूंगा। केस स्टडी नंबर 2 में देखते हैं। Tobacco Leaves प्राइवेट लिमिटेड है, मिस्टर पटेल एक फार्मर है, 500 KG of cured and stripped. अरे क्या ही फर्क पड़ गया ना यार, क्योर्ड एंड स्ट्रिप्ड बोल दिया तो क्या अभी क्या वो Tobacco Leaves नहीं बची? क्या उसका स्टेटस एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज हो गई? The answer is no. वो अभी भी Tobacco Leaves है, चाहे आप उसको क्योर्ड बोल दो चाहे आप उसको स्ट्रिप्ड बोल दो, क्या कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क यहां पर नहीं पड़ेगा। क्या यहां पर मेरी कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है? हाँ सर, वो अभी भी Tobacco Leaves है, सामने वाला एग्रीकल्चरिस्ट है। तीसरे नंबर पर जो बंदा है यानी रेसिपिएंट है, रजिस्टर्ड है, क्या यहां पर भी रिवर्स चार्ज ही एप्लीकेबल होकर चलेगा? हाँ, यहां पर भी रिवर्स चार्ज ही एप्लीकेबल होकर चलेगा। Case study number 3, case study number 3 पर Tobacco Leaves प्राइवेट लिमिटेड इस बार फिर से रेसिपिएंट बनेगा। हाँ रेसिपिएंट बनेगा। सप्लायर भाई साहब एजेंट ऑफ सप्लायर, जी हाँ एजेंट ऑफ फार्मर, क्या लिखा? Agent of supplier, agent of farmer आपके पास में रजिस्टर्ड बनने वाला है। क्योर्ड एंड ग्रेडेड Tobacco की बात हो रही है, मुझे बस इतना सा बताओ, cured and graded Tobacco Leaves क्या Tobacco Leaves नहीं होती? सर आज भी वो Tobacco Leaves है। क्या मेरी पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? हाँ। क्या बेचने वाला एग्रीकल्चरिस्ट है? No, question mark, question mark, question mark. Lecture की शुरुआत में आधे घंटे से ऊपर मैंने आपको एजेंट का कॉन्सेप्ट समझाने में टाइम लगाया था। मैंने बोला था कि होता यह है कि ये माल, देखो फार्मर कौन होता है, एग्रीकल्चरिस्ट कौन होता है, जो कल्टीवेशन आउट ऑफ लैंड करता है। भैया उसको धंधा करना नहीं आता, he is not a businessman, he is an agriculturist, he loves his land, he don't have that powerful mind for business, he has a powerful mind for agriculture. Agriculture is a art, business is also a art, but he does not have that art. तो वो क्या अपॉइंट करता है, वो उस बंदे को एजेंट अपॉइंट करता है जिसमें बिजनेस करने की कला है, उसको मैक्सिमम प्राइस वो वहां पर दिलवा सकता है। इसलिए फार्मर खुद जाकर मंडी में नहीं बेचता है, मंडी में जो अपॉइंटेड एजेंट होते हैं जो अच्छे से अच्छा प्राइस दिलवा सकते हैं, क्योंकि उसी के बेसिस पर उनको भी उनका कमीशन मिलना है, तो वो तो चाहेंगे ही यही कि ज्यादा से ज्यादा प्राइस पर ट्रांजेक्शन हो ताकि उनका कमीशन भी ज्यादा बने और किसान का भी फायदा हो। और मजे की बात, ये एजेंट ऐसे नहीं हो सकते। सुनो, ये एजेंट एक लॉ के तहत रजिस्टर्ड होते हैं जिसको कहा जाता है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी। जी हाँ, एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी क्या होती है? लॉ होता है, लॉ के अंदर एस्टेब्लिश की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा ये मार्केटिंग कमेटी, और ये किसानों की फसल को एक सही दाम पर बेचा जा सके वो डिसाइड करने में मदद करती है। तो भाई साहब सबसे पहली बात तो ये कि जो एजेंट भाई साहब आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एजेंट भाई साहब इस एपीएमसी के कानून में रजिस्टर्ड होते हैं और उस कानून के तहत ही उनको सारे के सारे फंक्शंस परफॉर्म करके चलने होते हैं। ठीक है सर, तो जो फार्मर इस एजेंट को अपॉइंट करता है वो अपनी पूरी की पूरी फसल इस एजेंट को दे देता है, सिर्फ देता है, title to the goods transfer नहीं करता है। और उसके बाद में ये एजेंट इसका ऑक्शन करता है और ऑक्शन के अंदर जो परफेक्ट प्राइस इसको मिलती है उस पर ये उसको बिड करने के बाद बेचता है, और वो जो बेचता है वो अकॉर्डिंगली लॉ के तहत एक फॉर्म किसको इशू करता है, जो भी लॉ मेंशन्ड है उसके अंदर एक फॉर्म एग्रीकल्चरिस्ट को इशू करता है और एक फॉर्म जो उस लॉ में मेंशन्ड है एपीएमसी के बीडर को, जो जीता है, जिसने परचेस करा है, जो बायर है, उसको इशू करता है। ठीक है, ओके सर। तो एक मैंने क्या करा साहब, पीछे से जिससे मैंने बिकवाया, जिसका मैंने बिकवाया उसको इशू करा, एक आगे इशू करा। मजे की बात ये जो मैं फॉर्म इशू कर रहा हूं और इसको भी पीछे दे रहा हूं कि देख भाई मैंने तेरा माल बिकवा दिया, ये मैं लॉ के तहत कर रहा हूं, यानी कि मैं यहां पर खरीद नहीं रहा हूं, मैंने यहां पर खुद ने वो फॉर्म इशू करा, इनवॉइस इशू नहीं करा टैक्स इनवॉइस GST के अंदर। वो form is nothing but a tax invoice on behalf of the farmer, यानी टेक्निकली वो फार्मर ही इशू कर रहा है। पहली बात तो आपको ये अच्छे से समझ के लेनी है। बोलो हाँ कि ना? हाँ सर, बात समझ में आ गई। अकॉर्डिंगली यहां पर क्या माना जाए, उस एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी के अंदर वो एजेंट जो ऑक्शन कर रहा है, ये बोला जाए कि बेचने वाला एजेंट है। फिर से मेरे सवाल को जवाब दीजिए, ये बोला जाए कि क्या वो बेचने वाला एजेंट है? The answer is no no no. आप उस बेचने वाले को एजेंट नहीं बोल सकते हो, क्योंकि अगर आपने उस बेचने वाले को एजेंट बोला तो रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि रिवर्स चार्ज वाली एंट्री क्या है सर? रिवर्स चार्ज वाली एंट्री में लिखा हुआ है एग्रीकल्चरिस्ट। ये देखिए साहब मेरे साथ साथ फटाफट से, यहां क्या लिखा हुआ है? यहां पर सर Tobacco Leaves के सामने लिखा हुआ था एग्रीकल्चरिस्ट, और एजेंट एग्रीकल्चरिस्ट नहीं है। तो इसलिए ये समझो कि एजेंट नहीं बेच रहा, बेच एग्रीकल्चरिस्ट ही रहा है। एजेंट तो एक कानून के तहत एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केटिंग एजेंट में रजिस्टर होकर सिर्फ माल बिकवाने का काम कर रहा है। माल का जो टाइटल टू द गुड्स है वो एग्रीकल्चरिस्ट ही यहां पर ट्रांसफर कर रहा है। और इसी के ऊपर जो पहली आपकी एडवांस रूलिंग मैंने आपको दे रखी है यहां पर, वो यही दे रखी है बंसल इंडस्ट्रीज पंजाब की। ये देखिए साहब, ये जो बंसल इंडस्ट्रीज पंजाब की ऑथोरिटी फॉर एडवांस रूलिंग में appellate authority for advance ruling तक जाना पड़ा, और उनका जो यहां पर रिप्लाई आया है ए ए ए आर, वो यही आया है कि भैया जी एजेंट नहीं बेच रहा, किसान बेच रहा है, तो यहां पर रिवर्स चार्ज ही एप्लीकेबल होकर चलेगा एज सच। आई होप आपको ये बात अच्छे से समझ में आ जाती है। क्या लिखा हुआ है, whether the purchase of raw cotton from कच्चा आढ़तिया। अब ये कच्चा आढ़तिया कौन होता है, ये एजेंट होता है, वो खुद रजिस्टर्ड हो सकता है, हाँ एजेंट खुद रजिस्टर्ड हो सकता है। Constitute a purchase from agriculturalist, क्या वो एग्रीकल्चरिस्ट की परचेज मानी जाएगी to attract liability under reverse charge? The answer is very very yes. क्या लिखा हुआ है, steps into the shoes of the supplier, यानी कि जो एजेंट होता है वो सप्लायर के शूज में क्या करता है, सप्लायर के शूज में एंटर करता है और सिर्फ और सिर्फ सप्लायर के बिहाफ पर काम कर रहा होता है, एग्रीकल्चरिस्ट के बिहाफ पर काम कर रहा होता है, तो इसलिए यहां पर रिवर्स चार्ज लगेगा। The answer is yes. And the registered person receiving such goods is liable for discharge the liability under reverse charge liability. Very very good, यानी रिवर्स चार्ज लायबिलिटी में उसी को वो चीज बेचकर चलनी है। यही चीज यहां पर मेंशन भी की गई है और यही चीज मैंने आपको इन डिटेल में समझा भी दी। अब आगे चलें, हाँ सर अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि अगली केस स्टडी क्या है, अगली केस स्टडी क्या होने वाली है। Tobacco Leaves प्राइवेट लिमिटेड इस बार फिर से है, फार्मर बोल लो या एजेंट बोल लो, क्योंकि अब आप कॉन्सेप्ट को समझ चुके हो। मुझे बस ये बता दो क्या लिखा है सर। इस बार लिखा है थ्रेश्ड और रीड्राइड। रीड्राइड में दिक्कत नहीं थी, लेकिन क्योंकि जब आपने थ्रेशिंग ही कर डाली है तो अब कहना ही क्या है, 28% का रेट यहां पर एप्लीकेबल होकर चलेगा। लगेगा रिवर्स चार्ज, हाँ लगेगा यहां पर रिवर्स चार्ज ही, लेकिन एट द रेट ऑफ 28%। इससे पहले जहां पर भी था वहां हर जगह 5% का रेट एप्लीकेबल हो रहा था। अब क्या है सर, अब है अगली एंट्री इस नोटिफिकेशन की। नोटिफिकेशन की अगली।